लमस्कार दोस्तों ग्यान विशेश चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है हमारा देश भारत वर्ष अनेक वीड जड़ी बुटियों से भरा होआ है भारत वर्ष में अनेक प्रकार की चमतकारिक और दुरलब जड़ी बुटिया पाई जाती है जिसकी जादतर लोगों को पहचान नहीं होती या इसके गुणों को नहीं चानते दोस्तों प्रकुति के अनमोल खजाने में से आज में आपको एक अद्बुट जड़ी बुटि का दर्सन कराने चारा हम जिसका नाम ही द्रोन पुस्पी दोस्तों इस प्रकार का होता है द्रोन पुस्पी का पोटा अच्छी तरह से पहचान निचे ये कई प्रकार की बीमारियों की एक कारगर जड़ी बुटी है द्रोन पुस्पी का पोटा लगबग सारे भारत वर्स में बारिश के मौसम में उत्पन होता है ये खेतों में खर्पतवार के रुप में होता है और सड़क के किनारों पर भी आपको देखने को मिल चाता है ये पोधा रेतिले जमिन में ज़्यादा तर उत्पन होता है ये बहु वर्सायू होता है जहां पानी मिल रहा हो ऐसे स्थान पर ये पूरे वर्स भर रहता है इसका स्वाद बहुत कड़वा होता है। दोस्तो इस द्रोन पुस्पी की कहीं सारी प्रजातिया पाई जाती है। इसका अंग्रिजी नाम थंबे और लेटी नाम लिूकस सिपलोटुस है। आयरुवेद के अनुसार द्रोन पुस्पी के गुणों की हम बात करें तो ये स्व बोदे का पंचाग, क्रुमी मिटानी वाला, स्वेद जनन, विरेचक और उत्तेजक होता है। ये सरीर में हुई सभी प्रकार की सुजन में पाईदेमंद होता है। ये स्वासनलिका की सुजन को भी दूर करता है। कामला रोग को नश्ट करता है और साथ ही अजीरन मिटात है। पक्सगात, जिर्ण जवर और तवचा रोगों में भी अधिक पाईदेमंद है। दोस्तों अगर आपको सिर्दर्द की समझ्या होती है तो इसके ताज्य पत्रों का रस निकाले और माते पर लगाए। इससे सिग्रही सिर्दर्द मिटता है। इसके अलावा इसके ता जिर्दर्द दूर होता है। अगर किसी को कामला रोग हो गया हो तो इस गुमा के ताज्य पत्तों का रस निकाले और इसका नश्य ले तथा आँकों में अंजन करे। इसके साथ ही इसके पांच मिली रस के साथ थोड़ा सा सहथ मिला कर पीए। इससे कामला रोग में अधि इन बार शिवन करें। इससे कामला रोग सहित पांडू रोग भी नश्ट होता है। इस जड़ी बुटी का आप डायबिटीज में भी उप्योग कर सकते हैं। इसके लिए इस द्रोण पुस्पे के ताज्य पत्तों का रस लगभग 10 मिली की मात्रा में लेकर साथ में 500 मिली ग्राम काली मिर्ज का चूड मिलाकर आदा लिटर पाने में उबारें। और ये जब एक चोथाई सेश रह जाए तब ठंडा होने के बाद चान कर पीए। आप इसका उप्योग जोर में भी कर सकते हैं। इसके लिए द्रोण पुस्पे के पंचा के साथ सोंट, गिलोई, च जब सरीर में वात बढ़ जाता है तो कहें प्रकार के वात विकार उत्पन होते हैं। इसके लिए द्रोण पुस्पे के पत्तों का ताज्या रस निकालकर सहथ के साथ मिलाकर पिये। इस प्रयोग से बड़े हुए वात का जल्दी ही समन होता है और वात विकार से मुक्ति म जाता है, कान में डाला जाता है और साथ में पिलाया भी जाता है। इससे मरीज की ब्योशी दूर होती है और जल्दी से होस आ जाता है। इस प्रयोग को अजमाने से मरीज की जान जरूर बच जाती है और अस्पताल ले जाने का वक्त मिल जाता है। दोस्तों ये प्रयोग डॉक्टर के पास चरूर जाए